नमस्कार साथियों, वेलकम है आप सभी का एक नए वीडियो में। तो जैसा कि आपने टाइटल और थंबनेल में देख ही लिया होगा कि bteup की हालत एकदम बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। मैं किस बेस पर कह रहा हूँ, क्योंकि कुछ आपके आंकड़े आंकड़े जारी किए गए हैं उत्तर प्रदेश polytechnic से रिलेटेड। तो आज की इस वीडियो में हम उसी पर बात करेंगे। और गाइस, यदि आप polytechnic करते हैं या आप आने वाले समय में polytechnic करना चाहते हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है और वीडियो आपको एंड तक ज़रूर देखना चाहिए। ये जो डाटा जारी किया गया है, ये डाटा आपका polytechnic उत्तर प्रदेश से रिलेटेड है और जिसको यहाँ पर ट्वीट के माध्यम से जारी किया है जावेद मुस्तफ़ा सर ने। तो चलिए क्या अपडेट है हम आपको बताते हैं। देखिए, यहाँ पर ट्वीट के माध्यम से बताया गया है कि polytechnic में इस साल यानी कि 2022 की बात हो रही है, polytechnic में इस साल शायद ही एक लाख सीटें भरी गई होंगी और प्रदेश में polytechnic की बात करें तो दो लाख अट्ठाईस हज़ार सीटें होती हैं और इस बार एक लाख से कम स्टूडेंट्स ने यहाँ पर polytechnic में एडमिशन लिया है। इसका सीधा सा मतलब है कि polytechnic का पहले जो ग्रेस था कि हमें polytechnic करनी है, अब polytechnic का आपका ग्राफ बिल्कुल नीचे की तरफ जा चुका है। क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कि जो हमारा bteup बोर्ड है ना, इसका टाइम टेबल का कुछ पता है, कब पेपर होना है, कब रिज़ल्ट देना है, कोई भी सिस्टमेटिक तरीका नहीं है, कब प्रैक्टिकल होना है। और तो और जो बच्चे पढ़ने वाले होते हैं उनके बैक लगा दी जाती है और उनको बहुत कम नंबर दिए जाते हैं। और आप इस बार ही देख लीजिए कि स्क्रूटनी के लिए कितने ज़्यादा बच्चों ने यहाँ पर अप्लाई किया था और वहाँ पर bteup की बात करें तो कॉपी भी सही तरीके से नहीं चेक की जाती हैं। ठीक है, तो bteup का ग्राफ इस साल काफ़ी डाउन चला गया है, बहुत कम स्टूडेंट्स ने यहाँ पर आपका एडमिशन लिया है। देखिए, काफ़ी सारे बच्चों ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया था, लेकिन एंट्रेंस एग्ज़ाम देने के बाद बात करें तो लगभग केवल पैंतीस हज़ार बच्चों ने ही यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लिया है और जिन्होंने डायरेक्ट एडमिशन लिया है वो आपके हैं पच्चीस हज़ार। यानी कि बात करें डायरेक्ट एडमिशन कब होता है, यदि आप काउंसिल, यदि आपकी सीट खाली रह जाती है किसी भी कॉलेज में, तो यदि आपने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है तो आपका डायरेक्ट एडमिशन हो जाता है। तो देख लीजिए, एग्ज़ाम के बाद पैंतीस हज़ार बच्चों ने यहाँ पर एडमिशन लिया है और डायरेक्ट एडमिशन की बात करें तो पच्चीस हज़ार, यानी कि एक लाख से कम स्टूडेंट्स ने इस बार polytechnic में एडमिशन लिया है। और बात करें सीट की तो यहाँ पर polytechnic में सीट है दो लाख अट्ठाईस हज़ार, यानी कि आधे इस आधे से कम स्टूडेंट्स यहाँ पर इंटरेस्टेड हैं polytechnic करने के लिए। क्योंकि जो polytechnic है उत्तर प्रदेश बोर्ड न, इसकी हालत आप समझ लीजिए बिल्कुल ही ख़राब है। ना कॉपियाँ सही से चेक की जाती हैं, ना बच्चों को सही से यहाँ पर नंबर दिए जाते हैं, जो अच्छा पेपर करके आता है उसके बैक लगा दी जाती है। तो ये सब काफ़ी सारे मैटर करते हैं BTEUP को ग्राफ को लेकर जो इसका डाउन चला गया है इस बार। तो ये गाइस मैं आपको यहाँ पर डीमोटिवेट बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ, जो अपडेट है मैं आप तक उसको शेयर कर रहा हूँ। तो polytechnic की हालत उत्तर प्रदेश की बिल्कुल ही ख़राब है और इस बार आपने ये डाटा देखा होगा तो आप समझ गए होंगे कि कितना डाउन ये चला गया है। तो गाइस ये था अपडेट जो मैंने आप तक शेयर किया है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों को वीडियो को शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you आप सभी का वीडियो को कंप्लीट वॉच करने के लिए। अपडेट के लिए आप हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।